दोस्तों नमस्कार मैं सूरा सिंग स्री निवास्टी से सौगत करता हूँ आपका इस नए वीडियो में दोस्ता हमारे पास जो भी नए चाय आती है उसका मैं टी टेस्टिंग आप लोग को दिखाता हूँ तो आज देखें छे तरह की नई चाय आई हुई है जिनका मैं टी टेस्टिंग लगाया हूँ तो आप लोग को बारी-बारी से दिखा देता हूं दोस्तों जैसे कि पहली जो चाय हमारा पहार गुमिया का ओफ वन है दोस्तों यहां आके देखें यहां दिखाईए देखें प अच्छा कटिंग है इसका उसके बाद डंगवाजार दोस्तों गुड्रिक के गार्डिन का चाय गुड्रिक बहुत ही फेमस कंपनी टी कंपनी तोस्तों इसका है ब्लाकिस अपीरेंस में दानेदार ओफ कट में जला सा पीडी कटिंग फील हो रहा है बट अल्मोस्ट ओफ क कि उसके बाद सेंचल का वीपी ओके सेंचल भी ब्लैकी से दोस्तों बहुत यह च्छी कटिंग है दोस्तों इसका रेट जो मैं देख पा रहों थिप्व इस रेंज में काफी बहत्र इसका लुक आ रहा है काफी क्लीन ब्लैकिस अपिरेंस उसके बाद मतुरा का बीपी है 1041 वान इन्वाइस है काफी बढ़िया इसका भी कटिंग है दोस्तों ब्लैकिस में चला सा फाइबरी लग रहा है एक दम नाम मातर का उसके बाद फिर से पहार गुमिया का बीपी 1265 इन्वाइस ब्लैकिस ब्राउनी शेड में दोस्तों ब्राउनी इसलिए लग रहा है क्योंकि फाइबरी है जलाजर बट इसकी कटिंग अच्छी लग रही आसाम कट में दोस्तों पटेड़ है डूर्स की चाय बहुत अच्छी उसके बाद दोस्तों लीकर देख लीजिए सभी लीकर का बढ़िया कलर में आये हैं जो मैं देख पा रहा हूं सामने या पर आप आप दोस्तों काफी बढ़िया लीकर आया है सभी चाय का तो अभी बारी बारी से मैं लीकर की टेस्टिंग करूँगा और आपको बताओंगा कौन सी चाय इस बार टेस्ट में बढ़िया आ रही है ओके दोस्तों चलिए सुरू करते हैं पहांट गुमियक ओफन दोस्तों इस्ट्रॉंग चाय है बहुत एची कड़क दोस्तों डंग वाजार ओफ ज्यादा कड़क फील हो रही है यह जो 1075 है उसके बाद सार्दा मनी का बीपी अच्छी चाय दोस्तों कड़क और थोड़ी सी फ्लेवर इसमें सार्दा मनी बीपी में अच्छा स्वाध है सेंचल का बीपी इस रेंज में काफी बहतर स्वाध दे रही है बहुत बढ़िया चाय उसके बाद मतुर्य का बीपी दोस्तों अच्छा स्वाध पहार गुमिया का बीपी दोस्तों स्वाध भी है इस्ट्रॉंग भी है अभी मैं बारी बारी से दूट डाल लेता हूं दोस्तों दूट डालने के बाद देखते हैं कैसा कलर आ रहा अफ्टर मिल्क सभी चाय बहतर आई हैं लीकर में काफी बहतर दिख रही है अभी दूट डालने के बाद और क्लियर हो जाएगा कैसा ब्राइटनेस आ रहा है एक चाय में ओके दोस्तों तो सारी चाय का जो मैं टेस्ट बताऊं इस बार कड़क है सभी चाय काफी बहतर कड़कपन में आ रह है लाल कलर में उनके लिए बेस्ट रहेगा यह आपका पहारगुमिया का यह भी रेडिश और गोल्डेन टोन में आया है ओएफवन अब मैं इसको टेस्ट करूंगा थिकनेस काफी अच्छा दोस्तों दूट डालने बाद गाड़ापन अच्छा आ रहा है पहारगुमिया ओएफ वन में डंगोजार ओएफ बहुत बढ़ी है स्ट्रॉंग अच्छी चाय सार्दा मनी बीपी में एक स्वाद आ रहा है जो सार्दा मनी का अपना गार्डेन का एक फ्रेस्ट फ्लेवर होता है वह आ रहा है सेंचल कड़क है अब कर दोस्तों मतुरा में कड़क है चाय प्रहाण गुर्मिया में दोस्तों एक अच्छा सा फ्लेवर भी आ रहा है स्वाद आ रहा है और कड़क भी यह चाय तो दोस्तों सभी चाय इस बार में अगर बात करूं तो बहुत ही बढ़िया कलर में भी आई है स्वाद में भी बहुत अच्छा आ रही है इस सीजन में य शे की छे चाय बहुत ही बढ़ी आ रही हैं दोस्तों इनका आप सेंपल मगा सकते हैं डाइक पर्चेस भी कर सकते हैं आप देख सकते हैं की कॉल्टी ओके दोस्तों नमस्कार